कैसा रहा आज का दिन, कैसा रहा निफ्टी, एक बार चैट सेक्शन में लिख के बताइए। चलिए, मिक्स सेंटिमेंट देखने को मिल रहा है। मैक्सिमम लोग बता रहे हैं कि हाँ प्रॉफिटेबल है, अच्छा रहा बाजार, समझ आया। कुछ लोग ऐसा भी लिख रहे हैं कि बेकार ट्रेड नहीं मिला, तो मिक्स सेंटिमेंट देखने को मिल रहा है यहाँ पे। However again in the morning hour जैसे हमने बाजार के एक रेंज को प्रेडिक्ट किया कि आज के बाजार का रेंज ये है और क्या-क्या होने की संभावना है, उसको भी हमने प्रेडिक्ट करने का कोशिश किया था मॉर्निंग में। एग्जैक्ट एज इट इज बाजार चला है और अभी भी देखेंगे तो उसी रेंज के इर्द गिर्द बाजार ट्रैवल कर रहा है। मॉर्निंग आवर में शुरुआती दौर में कुछ ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज थी, पोटेंशियल बाइंग अपॉर्चुनिटीज भी थी एंड टॉप से एक पुट पुट लेने का भी अपॉर्चुनिटी था। जिन्होंने मॉर्निंग आवर में उस ट्रेड को भुनाया होगा, I think they did a good job. Right now बात करें अभी दो बज के इक्कीस मिनट हो चुका है, निफ्टी ट्रैवल कर रहा है twenty two thousand five hundred and eighty six पे और धीरे धीरे वो ईओआर की तरफ बढ़ रहा है। ईओआर का value twenty two thousand six hundred and ten almost आ रहा है। uh, बाजार ने अपने दिन का bottom like extension of support already morning hour में लगा लिया था। अब बचा क्या बाजार का टॉप 610। कुछ ही देर पहले अराउंड टू ओ क्लॉक एक्चुअली ये six hundred and six hundred and eight का हाई लगाया था। उस दौरान जो हमारा ईओआर का वैल्यू था वो भी 608 एंड 10 ही आ रहा था। तो ऑलमोस्ट बाजार अपने ईओआर को भी टच किया, वहां से फिर एक बाउंस बैक देखने को मिला एंड अगेन ईओआर की तरफ बढ़ता हुआ बाजार। दो बज के बीस बाईस मिनट हो गया। ऑब्वियसली बात है कुछ नया ट्रेड ट्राई नहीं करेंगे। आ, इस बात की किसी को शक है क्या कि रेजिस्टेंस साइड में, रेजिस्टेंस साइड में आज क्या हुआ था, आप ही बताइए। हाँ बिल्कुल, कुछ लोगों को, कुछ लोगों का कॉल आया था मुझे, like they have a doubt कि सर रेजिस्टेंस साइड में ट्वेंटी टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से फाइव हंड्रेड के तरफ पहले यू नो पहले वहां पे कंफ्यूजन दिख रहा था, like six hundred and five hundred highest and second highest and then five fifty उसमें आ गया है, तो क्या इसमें एसओसी एंड मानेंगे? द आंसर इज नो, अभी भी वो एसओसी बरकरार है। नो मैटर कोई नया स्ट्राइक प्राइस उसको ज्वाइन कर रहा है या नहीं, ये एसओसी ही है, ठीक है ना। तो 550 के इन्वॉल्वमेंट से क्या एसओसी खत्म हो जाएगा? The answer is no. 550 के इन्वॉल्वमेंट से क्या जो हम टाइमिंग जोड़ना शुरू किए थे कि कब से ये शुरुआत हुआ था, क्या उस टाइमिंग में कोई बदलाव आएगा? The answer is no. ठीक है, अब एसओसी के केस में एक्चुअल, एक्चुअल ट्रेड कहां से बनेगा, ये है अहम सवाल। एक्चुअल ट्रेड बनेगा जिस भी साइड बाजार स्ट्रांग है उस साइड के एक्सटेंशन पे। अगर बाजार आज के केस की बात करें सपोर्ट साइड में स्ट्रांग है तो एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट से। अगर ऐसे किसी दिन आप देख रहे हैं जहां पे सपोर्ट साइड कंफ्यूजन है और रेजिस्टेंस साइड स्ट्रांग है तो रेजिस्टेंस साइड के स्ट्रांग से, ठीक है ना। तो ये ये सबसे महत्वपूर्ण बात है रिगार्डिंग द एसओसी। हाँ, एसओसी है तो इस केस में बाजार का बॉटम एंड टॉप अभी राइट नाउ अगर बात करें, आप बताइए हमें बाजार का बॉटम क्या है, टॉप क्या है इस पर्टिकुलर कंडीशन में। जो भी डाउट्स है ना प्लीज आप लोग एक काम करिए, आज जो डाउट्स है ना Q&A वाले सेक्शन में डालिए, वहाँ से हम डाउट्स उठाएँगे। चैट्स में क्या होता है कभी कभी मिस हो जाता है, तो Q&A करके एक सेक्शन है अपार्ट फ्रॉम चैट, वहाँ पे अपने डिटेल डाउट को लिख के अपडेट करिए, है ना, पूरा डिटेल में लिखिए क्या डाउट्स है आपको। बिल्कुल आंसर ये है ईओएस टू ईओआर, ठीक है ना। अब जो भी वैल्यू आ रहा है, ईओएस का वैल्यू क्या आ रहा है 22,457, ईओआर का वैल्यू आ रहा है 22,610। यही हमारा बॉटम एंड टॉप है। एसओसी वाले केस में जिस साइड बाजार स्ट्रांग है उस साइड से हम बाइंग करते हैं। एकदम सपोर्ट, सपोर्ट साइड स्ट्रांग है तो एकदम बॉटम से आके बाई करेंगे एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट से, ठीक है ना, परफेक्ट। चलिए एक बार Q&A सेक्शन में देखते हैं। Q&A सेक्शन में पहला मैसेज आ गया मोहित बंसल सर का। मोहित बंसल सर कोई क्वेश्चन ही नहीं लिखे हैं, क्वेश्चन लिखेंगे तब ना। सर अब टॉप क्या है? अब टॉप एसओसी वाले केस में टॉप क्या होता है? एसओसी वाले केस में टॉप होता है जहाँ तक कंफ्यूजन है। अब इस केस में अगर आप रेजिस्टेंस देखेंगे, रेजिस्टेंस में कंफ्यूजन कहाँ से कहाँ तक है? एक्चुअली 500, 550, 600 तक है, राइट। अभी राइट नाउ रेजिस्टेंस भी बाय डिफॉल्ट 600 पे है ना। अगर मान लीजिए रेजिस्टेंस 500 पे होता और 600 पे येलो कलर पॉप कर रहा होता, उस केस में भी 600 तक का कंफ्यूजन माना जाता। तो इस पर्टिकुलर केस में 600 का टॉप जो है, हमारा एक्सटेंशन ऑफ रेजिस्टेंस है वो बाय डिफॉल्ट 600 का टॉप ही बाजार का टॉप है, ठीक है ना रजनीश जी। और एक और बात, एक इंपॉर्टेंट बात, ये कत्ते ही मत सोचिएगा कि ईओआर हमारा टॉप है तो कल को मान लीजिए रेजिस्टेंस साइड में एसओसी हुआ जहाँ पे रेजिस्टेंस 22,500 पे है और ये येलो बॉक्स 22,600 पे दिख रहा है, तो आप ये मत कहिए कि ईओआर ही हमारा टॉप है। उस केस में क्या, जहाँ तक कंफ्यूजन है, मतलब 500 से 600 तक का कंफ्यूजन है तो 600 ही हमारा टॉप होगा, ठीक है ना। तो हर बार ईओआर टॉप नहीं कहलाएगा, एसओसी के केस में जहाँ तक कंफ्यूजन होता है वो टॉप माना जाता है। यहाँ पे क्या है कि 600 तक है तो 600 is our top. SOC complete, complete क्या होता है? एसओसी कंप्लीट बोले तो समझ नहीं पाया। अच्छा, टॉप लगा दिया आपके हिसाब से कि 610 का टॉप बाजार 608 9 लगा दिया, हाँ ठीक है, बाजार उस टॉप को हिट करके आ गया है। अब क्वेश्चन मन में ये हो सकता है, बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल हो सकता है कि सर एसओसी के केस में बाजार जब 608 9 का ये हाई लगाया था 608 का, तो क्योंकि वो हमारा डे का हाई हम प्रेडिक्ट कर रहे हैं, तो क्या वहाँ से हम पुट ले लें? बहुत सारे मन लोगों के मन में सवाल आया होगा, और इनफैक्ट मुझे पता है कुछ महारथी ऐसे भी होंगे जो ये ट्रेड लिए भी होंगे, है ना। तो इस सवाल का जवाब क्या है कि क्या एसओसी का टॉप आया तो वहाँ पे हम पुट ले लें?
सभी लोग सभी लोग लिख रहे हैं कि हाँ ये सवाल तो मन में है। <laughs> देखिए, जब भी स्टेट ऑफ कंफ्यूजन होता है तो आप पहले स्टेट ऑफ कंफ्यूजन जो तीन घंटे बाद हुआ उस हालात से पहले के बाजार को आप समझने का प्रयास करिए कि क्या बाजार में चार्ट ऑफ एक्यूरेसी 1.0 के हिसाब से सेंटिमेंट बुलिश है या बेयरिश है। अगर आपका ट्रेड उसी डायरेक्शन में है तो एक बार आप ट्राई करने के बारे में सोच सकते हैं। अगर आपका ट्रेड उसके अपोजिट डायरेक्शन में तो आप उसको अवॉइड करें तो ज्यादा बेहतर है। अब आज के केस में क्या हुआ था, अगर पोस्ट मार्केट में हम बहुत डिटेल में बात करेंगे, आज मल्टीपल टाइम ये शिफ्टिंग देखने को मिला था, राइट। 600 से बाजार 550 पे गया रेजिस्टेंस, फिर 500 पे गया, फिर 500 से 600 पे आ गया। आज का ये हाल था, करेक्ट। रजिस्टर सपोर्ट की बात करें, सपोर्ट डब्ल्यू टी टी था, डब्ल्यू टी टी से फिर स्ट्रॉन्ग हो गया, है ना। तो ये सारी चीजों को देखते हुए ना, ये टॉप से यहाँ पे ये पुट लेना, मान लीजिए दो बजे आया था, ये एक रिस्की अपीयरेंस है। रीजन बीइंग कि अगर आप रेजिस्टेंस के रेजिस्टेंस के हालात की बात करें तो लास्ट वाला मूवमेंट क्या था रेजिस्टेंस में, 500 से 600 पे बाजार आया था, आया था कि नहीं, है ना। 500 से 600 लास्ट वाला मूवमेंट की बात पर सोचिए कि 500 से 600 आया था। उस केस में अगर एसओसी ना होता तो बाजार का टॉप क्या होता, ईओआर प्लस वन तक जा सकता था बाजार, है ना। बाय द वे एसओसी में हमेशा जो बाइंग की बात होती है, जिस साइड स्ट्रांग है वहीं से बाइंग की बात होती है। तो आज के केस में एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट से एक अच्छी बाइंग बनती। बाजार में जब एसओसी हुआ, बाजार ऑलरेडी ईओएस प्लस वन या उसके फर्दर ऊपर चल रहा था। कहाँ चल रहा था बाजार का पूरा रेंज देखिए ना, आज 525 से 575 का जो रेंज है, इसी रेंज में मैक्सिमम टाइम बाजार घूमता रहा। बीच में एक बार एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट को टच करने चला गया था बाजार, और उसके बाद उसी रेंज में घूमता रहा थ्रू आउट द डे। 525 से 575 का जो रेंज है, है ना। तो कहानी में ट्विस्ट ये है कि as per the last momentum in resistance side, बाजार इस पर्टिकुलर केस में एसओसी के टॉप से अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेड करने से बेहतर है कि एसओसी के में क्या करें हम, जिस साइड स्ट्रांग है बाजार वहाँ से ट्रेड करें। तो अगर आप यहाँ से कोई ट्रेड भुनाए होंगे, लिए भी होंगे, तो हाईली रिस्की अपीयरेंस है, है ना। 50 पॉइंट यहाँ से बाजार ऊपर भी चला जाए तो उसमें आपको आश्चर्यचकित नहीं होना चाहिए। बट इस केस में हमारा टारगेट ये होता है, अगर हम बॉटम से बाइंग करके चल रहे हैं तो यहाँ पे आके हम टारगेट बुक कर लेंगे, वहाँ पे हम एक्सपेक्टेशन ये नहीं रखेंगे 50 पॉइंट ऊपर जाए और नहीं, है ना। तो ये था आंसर। चलिए क्वेश्चन में देखते हैं, ऑलमोस्ट 35 क्वेश्चंस आ चुके हैं, वन बाई वन करेंगे। सर आज का सेफेस्ट ट्रेड कौन सा था?
सच बता तो आज जो बाजार यहाँ पे इनिशियली 920 925 के बीच में आ, ये जो ईओएस प्लस वन पे आया था वो एक अच्छा अपॉर्चुनिटी था, एक बढ़िया अपॉर्चुनिटी था यहाँ से बाइंग करने का। क्यों? क्योंकि उस दौरान सपोर्ट डब्ल्यूटीटी रेजिस्टेंस डब्ल्यूटीवी दोनों स्ट्राइक प्राइस जो था 550 की तरफ इशारा कर रहा था। मतलब support weak towards top at 550, resistance weak towards bottom at 550। उस केस में बाजार के रेंज 525 से 575 का था, है ना, मतलब ईओएस प्लस वन से ईओआर माइनस वन। तो एक अच्छा अपॉर्चुनिटी था। बहुत सारे लोग अर्ली मिनट ट्रेड नहीं करते, तो वो ये वाला अपॉर्चुनिटी शायद नहीं भुना पाए होंगे, ठीक है ना। सेकेंड थिंग, जब बाजार यहाँ, यहाँ पे आया 930 के अराउंड 930 935 का जो कैंडल बना था, उस दौरान भी एक पोटेंशियल पुट बाइंग अपॉर्चुनिटी थी, जिसका टारगेट ये फर्स्ट डाइवर्जन में ही अगर आप बुक कर लियो, in fact it's okay. Later on क्या हुआ था कि सपोर्ट स्ट्रांग हो गया था और बाजार अपने एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट तक भी आ चुका था। सपोर्ट का परसेंटेज एक्चुअली डिक्लाइन होना शुरू हुआ था, पूरा कंप्लीटली स्ट्रांग इस दौरान शायद नहीं हुआ था, है ना। लेटर ऑन वो स्ट्रांग हुआ, बट सपोर्ट के परसेंटेज में मैसिव गिरावट हुआ। ऑलरेडी बाजार ईओएस प्लस वन से रिवर्सल दे चुका है, दोबारा जब ईओएस प्लस वन से जाता है तो वहाँ से तो ट्रेड नहीं बनता है, अब ईओएस से ही हम सोच सकते थे, तो मतलब ये टॉप से बिकवाली बनता था, है ना। फिर बाजार यहाँ पे नीचे आ गया इनफैक्ट ईओएस तक। तो ये पोटेंशियल दो अपॉर्चुनिटी, एक अराउंड 920 925 वाले कैंडल में और एक अराउंड 930 935 वाले कैंडल में, ये अच्छा अपॉर्चुनिटी था। एंड थर्ड अपॉर्चुनिटी की अगर बात करें, लेटर ऑन जब एसओसी हुआ अराउंड 12:20 12:15 जो भी टाइम रहा होगा, बारह बज के पंद्रह बीस मिनट के दौरान, अगर इस टाइम बाजार एकदम बॉटम पे खड़ा होता तो वहाँ से एक मैसिव बाइंग अपॉर्चुनिटी आता। तब बाजार ऑलरेडी, ऑलरेडी कहाँ खड़ा था, ऑलरेडी ईओआर माइनस वन पे खड़ा था, है ना, 575 के लेवल पे ऑलरेडी खड़ा था। तो ये थर्ड वाली अपॉर्चुनिटी यहाँ से हम भुनाने के बारे में सोच सकते थे। एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट पे जब बाजार पहुँचा था तब क्या वहाँ से कॉल बनता था, तो वहाँ से बहुत सारे डिबेट हो सकती है कि देखिए सपोर्ट स्ट्रांग था, पहली बार हिट किया, जनरली रिवर्सल मिल जाता है, तो रिवर्सल मिला भी, बट उस दौरान Option chain के हालात के हिसाब से देखे तो यहाँ से बाइंग रिस्की था, ईओएस से भी बाइंग रिस्की था उस दौरान। तो ये आज के जितने भी ट्रेडिंग, ये पोस्ट मार्केट एनालिसिस में डिटेल में बात करेंगे, ये वाला भी आपका 945 950 वाला भी, जब बाजार ईओएस हिट किया तो वहाँ पे क्या सिनेरियो बन रहा था हमारे Option chain में, उस बारे में भी हम बात करेंगे। बट ये वाला ट्रेड हाईली रिस्की हो गया था as per the option chain. Though understanding this की एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट को फर्स्ट टाइम हिट कर रहा है, जनरली एक रिवर्सल मिल जाता है, वो हमें मिला, but that's a different ball game all together, ठीक है। तो आज से ट्रेड के रिलेटेड जितना भी सवाल था, I think most of the thing क्या क्या कहाँ कहाँ ट्रेड बनता था, मैं आपको शॉर्ट में बताया हूँ। बाद में जब हम पोस्ट मार्केट करेंगे तो tick by tick 1 minute at a time देख के बताएँगे।
टेन फिफ्टी पे ईओआर प्लस वन से ट्रेड लेना सही था सर। अब पता है क्या होता है, ओमकार जी ये पूछते हैं सवाल, एक बात अपने दिमाग में हमेशा बैठा लीजिए, हमेशा के लिए वो ये बैठा लीजिए कि कभी भी कभी भी किसी डाइवर्जन या कोई कोई भी वैल्यू, डाइवर्जन या एक्सटेंशन भी हो, कभी भी बाजार अगर एक पर्टिकुलर लेवल से आके रिवर्सल दे दिया है, जब दोबारा वो हिट कर रहा है वो रिस्की फैक्टर है। तो आपके सवाल था ये कि 1050, 1055 पे यहाँ पे ईओ, यहाँ पे ईओआर प्लस वन, सच EOR plus one, EOR minus one बता रहे हैं। यहाँ पे बाजार का आ, बाजार का सपोर्ट, सॉरी यहाँ पे रेजिस्टेंस आई थिंक चेंज हो गया था, रेजिस्टेंस 500 पे आ गया था। 1050 में एक बार देख लेते हैं हिस्टोरिकल डेटा में, पूरी क्लैरिटी मिल जाएगी कि एग्जैक्ट कौन सा सवाल है। आई थिंक रेजिस्टेंस नीचे था उस दौरान। हाँ देखिए, लेकिन ये ये ऊपर जाने की तैयारी भी कर रहा है, ये देख रहे हैं आप, ये देख रहे हैं। अब आप बताइए कि इस कंडीशन पे ईओआर प्लस वन से पुट लेना सेफ है कि नहीं? आप सभी लोग चैट में बताइए, ये देख लीजिए यहाँ पे क्या चल रहा है और देख के बताइए। टेन फिफ्टी हो रहा है टाइम और टेन फिफ्टी पे बाजार का रेजिस्टेंस नीचे तो था लेकिन 99% ऊपर की तरफ खिंचाव था, है ना? क्योंकि ये ऊपर जाते ही ना ये बाजार साढ़े छह सौ का भी हाई लगा देगा, तो क्या करेंगे आप? आपका 570 वाला ट्रेड एक डाइवर्जन नहीं दो डाइवर्जन उल्टा जा सकता है, है ना? तो नहीं बनता है। दोबारा अगर हम चार्ट के बिहाफ पे बात करें, हम सिर्फ चार्ट के बिहाफ पे अगर बात करें, देखिए दो बातें होती है। पहली बात ये कि अगर बाजार किसी भी वैल्यू से एक बार रिवर्सल दे दिया है, मान लीजिए कोई डाइवर्जन से रिवर्सल दिया है या फिर एक्सटेंशन से रिवर्सल दिया है, जब दोबारा उस वैल्यू को हिट करने जा रहा है, there are certain risk involve, there are possibility कि वो पर्टिकुलर लेवल ब्रीच हो जाएगा। ये हो गया पहली बात। दूसरी बात क्या होती है, किसी किसी कंडीशन में ऐसा होता है कि हमें वो पर्टिकुलर लेवल अपने दिन का प्रोबेबल हाई या प्रोबेबल लो दिख रहा होता है। मान लीजिए कि सपोर्ट स्ट्रांग, रेजिस्टेंस स्ट्रांग, दोनों अपने आप में स्ट्रांग है, दोनों एक ही स्ट्राइक प्राइस पे है। मान लीजिए कि सपोर्ट 22,500 पे है, रेजिस्टेंस भी 22,500 पे है, दोनों स्ट्रांग है सिंस मॉर्निंग आवर। अब क्या हुआ, बाजार एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट पे आया, आपने कॉल खरीद लिया, बाजार ईओआर पे चला गया, आपने पुट खरीद लिया। फिर जब बाजार दोबारा एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट पे आ रहा है तो क्या वहाँ पे कॉल सेफ है? आपको ये आंसर ऑलरेडी पता है कि दूसरी बार है, there are certain risk involve. अब मान लीजिए बाजार वहाँ से गिर गया ईओएस माइनस वन से, ईओएस माइनस वन आया, तब आपको क्या दिख रहा है? वो आपको दिख रहा है कि बाजार पहली बार ईओएस को हिट किया था, ब्रेक करके अब ईओएस माइनस वन चला आया। दूसरी बात, आप Option chain में देखिए कि अभी भी सपोर्ट और रेजिस्टेंस दोनों स्ट्रांग है, तो आपको सारी बातें क्या कह रही है कि Option chain के बिहाफ पे आपको पता चल रहा है कि this is the probable low of the day.
ईओएस माइनस वन क्योंकि सपोर्ट रेजिस्टेंस दोनों स्ट्रांग है, कोई शिफ्टिंग नहीं हुआ है, कोई वीकनेस नहीं है, तो EOS minus one is the probable low of the day. अब वहाँ से आपने कॉल ले लिया, बाजार ईओएस माइनस वन से मान लीजिए वन डाइवर्जन ऊपर चला गया, आपका प्रॉफिट वहाँ भी बुक हो गया, और फिर वन डाइवर्जन ऊपर जाने के बाद अगेन बाजार ईओएस माइनस वन पे आ गया। समझी बात को? अगेन दूसरी बार ईओएस माइनस वन पे आ गया। अब ये वाला कंडीशन क्या है, हमने आपको भी क्या बोला कि अगर बाजार किसी भी लेवल से एक बार रिवर्सल दे दिया है, दोबारा जा रहा है, भले वो एक्सटेंशन हो भले वो डाइवर्जन हो, कुछ भी वैल्यू हो, दोबारा there are certain risk involve. But इस वाले केस में आप क्या देख रहे हैं कि अगर सपोर्ट और रेजिस्टेंस दोनों अपने आप में कंप्लीटली स्ट्रांग बना हुआ है, तो आपके मन में ये होगा कि ये तो आज का दिन का प्रोबेबल डे लो है, इसके नीचे बाजार जाएगा ही कहाँ, इसके नीचे तो कोई रेंज दिख ही नहीं रहा है क्योंकि दोनों स्ट्रांग है। तो अगर उसमें आप एक बार और ट्राई करने जा रहे हैं, उस लेवल से रिवर्सल आ चुका है बट आप फिर भी ट्राई कर रहे हैं एक दोबारा, तो उसमें एक सेंस बनता है। क्या सेंस बन रहा है कि आप ये समझ पा रहे हैं कि भैया ये आज के दिन का लोएस्ट वैल्यू है, इससे नीचे कहीं से कहीं तक बाजार हमें दिख नहीं रहा है, तो let's give it another try. वहाँ पे एक बार आप सोच सकते हैं। अदरवाइज कोई भी वैल्यू जहाँ से बाजार एक बार रिवर्सल दे चुका है, उस वैल्यू में अगर दोबारा आ रहा है तो आप उसको सिंपली अवॉइड करेंगे, ठीक है ना। समझ आई ये बात जो हमने अभी बात किया कि किस केस में हम दोबारा ट्राई कर सकते हैं, जब प्रोबेबल हाई और probable low of the day की बाजार वहाँ से नीचे कहीं से कहीं तक आपको नहीं दिख रहा है, उस वाले केस में क्या होता है, उस वाले केस में हम एक बार सोच सकते हैं। अदरवाइज अगर बाजार कहीं से कहीं तक रिवर्सल दे चुका है, उस केस में, उस केस में दोबारा आप ट्राई नहीं करने जाएँगे, दोबारा there are certain risk involve. Just give me ten second. चलिए ट्रेड्स की बातें कर लिया हमने, और बाकी डिटेल्ड में कि कहाँ कौन सा ट्रेड बन रहा था और जब ट्रेड ले रहे थे तो क्या क्या वहाँ पे you know advantage या डिसएडवांटेज था, ये सारी बातें हम करेंगे, है ना। अच्छा, सुशील बात्रा जी पूछ रहे हैं कि please guide us when exactly we should use 2.0। 2.0 Sushil sir आप तभी देखेंगे जब बाजार डाइवर्जन पे फंसा हो, काफी लंबे टाइम तक वही लेवल पे कंटिन्यूअसली हिट कर रहा है, है ना, वो उस, उस चंगुल से निकल नहीं पा रहा, साइडवेज है बेसिकली, है ना, बाजार साइडवेज हो गया है, कंसोलिडेटेड है और डाइवर्जन पे आकर रुका हुआ है, उस दौरान आप 2.0 का इस्तेमाल कर सकते हैं। चलते हुए बाजार में, ट्रेंडिंग बाजार में मत करिएगा। जब बाजार रुका हुआ दिखेगा एटलीस्ट वन आवर कोई मोमेंटम नहीं मिल रहा है, है ना, बाजार 20-30 पॉइंट के बीच में कंसोलिडेटेड है, उस दौरान आप बिल्कुल देख सकते हैं। सर एसओसी को डिटेल में एक्सप्लेन करिए। डीके ट्रेडर, डीके ट्रेडर जी ये ऑलरेडी एक्सप्लेन हुआ है काफी बार, मल्टीपल टाइम, आपको पास्ट क्लासेस देखने की आवश्यकता है। दो पोस्ट मार्केट एनालिसिस के दौरान हम उस पर प्रकाश डालने का प्रयास करेंगे, ठीक है। सर 940 को रेजिस्टेंस 22600 से 22500 पे शिफ्ट हुआ था, न्यू ईओआर से ट्रेड बनता था।
940 की बात कर रहे हैं, ये वाला टाइम 935 940, ये वो वाला टाइम तो नहीं है जहाँ पे ओपन इंटरेस्ट को देख के लोगों को लग रहा था कि यहाँ पे शिफ्टिंग हो चुकी है। वो देख लेते हैं 940। खैर ये ट्रेड से रिलेटेड जो सवाल है ना, ये पोस्ट मार्केट में ऑलरेडी कवर होगा। आज something you know ask something which is not related to the trade itself, क्योंकि ये पोस्ट मार्केट एनालिसिस में कवर करेंगे। ये देखिए ना कहाँ है, ऐसा कुछ नहीं है। ये कुछ देर के लिए ओआई यहाँ पे जगह बन गया था, ओआई देख के बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो रहे थे कि ये शिफ्टिंग हो चुकी है। बाय द वे जब आप ऑल स्ट्राइक प्राइस करके ओआई को देख रहे थे तो ओआई आपको 23,000 पे ही हाईएस्ट दिख रहा था, तो वो वाला पॉइंट है आई थिंक जब आप 940 पे बोल रहे कि ये शिफ्ट हो चुका है 500 पे, नहीं, ये 500 पे शिफ्ट नहीं हुआ था उस टाइम, है ना, लेटर ऑन शिफ्ट हुआ। इस बारे में बात करेंगे Dharam Singh sir post market में, डोंट वरी। चलिए अब यहाँ पे एक अच्छा सवाल है, दो तीन लोगों ने ये सवाल पूछा है, दीपिका जी, प्रकाश जी, ये पूछे हैं कि सर आज के मार्केट में एसओसी, मतलब आज के मार्केट में एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट बाजार ने 945 के दौरान हिट कर दिया था, राइट, 945 950। अब क्या हुआ, लेटर ऑन सवा बारह बजे के बाद हमें दिखा सपोर्ट रेजिस्टेंस साइड में एसओसी। इस केस में बाजार की बाइंग कहाँ से आती है, सपोर्ट साइड से आएगी, जहाँ पे बाजार का सपोर्ट होगा उसके एक्सटेंशन से हम बाई करेंगे। और मान लीजिए उसका वैल्यू अभी भी सपोर्ट वहीं पे है 22,500 पे है और बाजार में वही वैल्यू आ रही है 22,475 480 का। अब जब बाजार दिन में दूसरी बार उस वैल्यू को हिट करेगा तो क्या उसे हम सेफ मानेंगे या रिस्की मानेंगे? एक बहुत ही अच्छा सवाल है। Before I give you the answer I wanted to see in the chat section कि आप लोग का क्या थॉट है, आप क्या सोचते हैं इस बारे में। जहाँ तक स्टेट ऑफ कंफ्यूजन का सवाल है, उस केस में बाजार में जिस भी साइड में कंफ्यूजन है उसके अपोजिट साइड में बाजार अगर स्ट्रांग दिखे तो उसके एक्सटेंशन पे आप बिल्कुल बाइंग के बारे में सोच सकते हैं, there is no doubt about it. तो अगर बाजार दोबारा यहाँ पे आके एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट हिट कर रहा है, आप यहाँ से बाइंग के बारे में बिल्कुल सोच सकते हैं। हाउएवर एक बात आपको समझना है, इन केस, इन केस अगर बाजार यहाँ से फिसलता है, वो होगा ना 1 आउट ऑफ 10 डेज, शायद 10 बार में एक आध दिन ऐसा होगा कि इन केस बाजार यहाँ से अगर फिसलता है तो मैक्सिमम एक डाइवर्जन ही नीचे जा सकता है, उसके ऊपर नहीं जा सकता है, ठीक है ना। मैक्सिमम वो 10 आउट ऑफ, एक आध बार बीच में हमें ऐसा देखने को मिला था कि सपोर्ट मल्टीपल टाइम हिट हुआ था एंड क्या हुआ था, फिर जब बाजार बॉटम पे गया उस केस में क्या हुआ, एक डाइवर्जन एक्स्ट्रा फिसल गया था 30-35 पॉइंट, अभी कुछ ही कुछ ही एक आध महीने पहले की बात है। तो वो रेयर होता है, वो trend out like one once in a blue moon होता है। हाउएवर अगर ऐसे आपको मिले बॉटम पे बाजार तो आप बिल्कुल खरीदारी के बारे में सोच सकते हैं, वो सोच के आप उसको अवॉइड ना करें क्योंकि 10 में से 9 बार आपको रिवर्सल पक्का मिल जाना है। कभी कभी बाजार थोड़ा स्ट्रगल करके या 10-12 पॉइंट 15 पॉइंट नीचे आके फिर वहाँ से रिवर्सल देता है, but you can definitely think about it.
ठीक है, ये दीपिका जी एंड प्रकाश सर का क्वेश्चन आंसर हो गया है। सर ईओआर गया था तो क्या पी ले सकते थे दोबारा? ईओआर, ईओआर पे जब गया था, ये पोस्ट मार्केट में बात करेंगे, भावनेंद्र पांडे जी, पोस्ट मार्केट में हम बात करेंगे इसके बारे में, है ना। किस पॉइंट ऑफ टाइम आपने टाइम मेंशन नहीं किया है, तो will look into it in post market. By the way बहुत सारे लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हुए थे, आ, कब किस किस टाइम, कि जब बाजार में ना ओपन इंटरेस्ट आपका ट्वेंटी टू थाउजेंड फोर हंड्रेड पे, ट्वेंटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे पॉप कर रहा था बीच में, twenty two thousand five hundred पे ओआई, उस दौरान हाईएस्ट ओआई ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड पे नहीं था, हाईएस्ट ओआई थ्रू आउट द डे ट्वेंटी थ्री थाउजेंड पे ही था, है ना। कुछ देर के लिए पॉप इसलिए कर रहा था क्योंकि वो, आपका जो नियर एटीएम प्राइस सिलेक्टेड होगा, नियर एटीएम प्राइस में ट्वेंटी थ्री थाउजेंड जब आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट जा रहा था, उस दौरान ये ओआई यहाँ पे दिख रहा था हाईएस्ट। तो वो that might be one of the confusion, जो कि LIVE MARKET में विनय सर ने काफी अच्छे से उसको एक्सप्लेन किया था, आपको समझाया था। जब हम पोस्ट मार्केट करेंगे उस बारे में डिटेल बात करेंगे कि क्या पॉसिबिलिटीज वहाँ पे थी, ठीक है। मॉर्निंग का ट्रेड बता दीजिए सर प्लीज, मॉर्निंग का ट्रेड बता दें, बता तो दिए ऑलरेडी कहाँ से ट्रेड था। अब आप एक्सपेक्ट अगर ये कर रहे हैं कि मॉर्निंग में आके बता दीजिए लाइव में, तो क्या ही बात होती ना, ठीक है। In condition of SOC in support, we always buy C from support, but we can take P from UR. अरे नहीं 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 रितेश सर, ये क्या बातें कर रहे हैं, उल्टा बोल दिया आपने। रितेश सर बोले in condition of SOC in support we always buy C from support, ऐसा नहीं है, एकदम नहीं, एकदम नहीं। अगर सपोर्ट साइड में स्टेट ऑफ कंफ्यूजन हो रहा है तो रेजिस्टेंस साइड से बाइंग आएगी, और रेजिस्टेंस साइड स्ट्रांग होना चाहिए, और बाजार एक्सटेंशन ऑफ रेजिस्टेंस पे खड़ा होना चाहिए। समझिए बात को सोनी सर, ये आज की कंडीशन में एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट से बाइंग की बात हो रही है क्योंकि रेजिस्टेंस साइड में एसओसी है। अगर, अगर बाजार में सपोर्ट साइड में एसओसी हुआ तो उस केस में जस्ट अपोजिट होगा, रेजिस्टेंस से बाइंग आएगी और रेजिस्टेंस स्ट्रांग होना चाहिए और एक्सटेंशन ऑफ रेजिस्टेंस से हम बाइंग करेंगे, एज सिंपल एज दैट। चलिए सत्यम वर्मा सर, सुबह बाजार जब एसओसी बना तब बाजार ईओएस तक नहीं गया, ऐसा क्यों? बाजार में जब स्टेट ऑफ कंफ्यूजन हुआ तो बाजार ऑलरेडी ट्रैवल कर रहा था आपका ईओआर माइनस वन पे। अब ये ईओएस तक क्यों नहीं गया, मुद्दा वो नहीं है। मुद्दा ये है कि अगर ये ईओएस पे होता तो हम वहाँ से बाइंग करते या नहीं। द आंसर इज हाँ, वहाँ से हम बाइंग कर लेते हैं क्योंकि सपोर्ट स्ट्रांग था, बाजार ईओएस पे मिल रहा है, रेजिस्टेंस स्टेट ऑफ कंफ्यूजन है, यहाँ से हम बाइंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे बाजार आएगा या नहीं, there are thousands of thing you know which is dependent on that. बहुत सारे चीजें हैं उसके ऊपर डिपेंड कर रहा है कि बाजार यहाँ आएगा कि नहीं। हमारा कॉन्सेप्ट जो है, हमारा LTP Calculator, हमारा चार्ट ऑफ एक्यूरेसी का थ्योरी या फिर यू नो हमारे स्टेट ऑफ कंफ्यूजन का थ्योरी हमें ये बताता है कि जब बाजार वहाँ जाएगा तो आप खरीद लो। अब वहाँ जाएगा ये नहीं, लेट द मार्केट डिसाइड।
आप और हम कौन होते हैं ये जज करने वाला कि यहाँ गया क्यों नहीं? यहाँ जाना होगा तो बाजार खुद जाके आपको एक अपॉर्चुनिटी देगा। यहाँ नहीं है, आपने बाई नहीं किया, एज सिंपल एज दैट। अब यहाँ कब आएगा निफ्टी? निफ्टी यहाँ तभी आएगा ना जब उस हिसाब से सेलिंग एक प्रेशर बनेगा, उस हिसाब से ऑर्डर एग्जीक्यूट्स होंगे कि बाजार यहाँ से हंड्रेड पॉइंट का फॉल देके आपको एक्सटेंशन ऑफ सपोर्ट तक आए ताकि आप खरीदारी कर पाए। तो यहाँ से यहाँ आएगा कि नहीं ये मेन सवाल नहीं है, सवाल ये था कि यहाँ आएगा तो खरीद लेंगे, दैट्स इट। ठीक है वर्मा सर, मेरा डाउट ये है कि सडनली ईओआर की वैल्यू डाउन आ गई, वहीं से रिवर्सल आया, तो हमें पूरा लेवल का वेट करना है या जो वैल्यू है वहाँ से वहाँ तक वेट करना चाहिए। बहुत बढ़िया सवाल है शेखर सुमन सर का। देखिए मैं जो लाइन ड्रॉ करके रखा हूँ ये अराउंड 620 के अराउंड का लाइन है ना, 620 का लाइन है हमारा ये, है ना, 620 ये लाइन मैं ड्रॉ करके रखा था। जब लेटर ऑन बाजार यहाँ से ऊपर आया था ना तो 610 तक आपको वैल्यू 608 610 वैल्यू दिख रहा था, आपने भी ये देखा होगा। अब क्या यहीं से हम पुट खरीद लें या क्या इसी इसी लेवल से हम एग्जीक्यूट कर दें? दो टाइप के लोग हो सकते हैं। अगर आप सेफ ट्रेडर हो, आप एकदम पूरे टॉप का वेट करिए, मत करिए यहाँ से पुट, कोई कोई सेंस नहीं है। खैर यहाँ पे पुट था भी नहीं बाय द वे, ये सी ओ वन पॉइंट जीरो के अगेंस्ट था, रिस्की था, यहाँ पे नहीं। बट एक बात समझिएगा, कंडीशन को समझने का प्रयास करिएगा, ठीक है। मान लीजिए किसी दिन ऐसा ही कंडीशन है बाजार में जहाँ पे आपको ईओआर का वैल्यू 620 दिख रहा है, ठीक है। बाजार एकदम अपने चरम पे, एकदम अपने टॉप पे खड़ा है और उस टॉप के ऊपर बाजार कहीं से कहीं तक हमें दिख नहीं रहा है, और जबकि बाजार के डाउन साइड में आपको दिख रहा है कि बाजार 100 पॉइंट, 120 पॉइंट, 150 पॉइंट नीचे गिर सकता है। क्योंकि फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि सपोर्ट या रेजिस्टेंस वीक टुवर्ड्स बॉटम का प्रेशर क्रिएट कर रहा है, बाजार एकदम टॉप पे ईओआर पे खड़ा है, वहाँ से लग रहा है कि यहाँ से नीचे आ जाएगा। तो उस कंडीशन में जब 620 पे आप लाइन ड्रॉ करके वेट कर रहे हैं और बाजार 610 पे है और 610 के वैल्यू पे आपने क्लिक किया तो आपको ब्रेकआउट दिखा दिया, मतलब बाजार ऑलरेडी ईओआर पे है। उस कंडीशन में आपके मन में ये जरूर आएगा कि यहाँ से डाउन साइड की बात करें तो 100 पॉइंट 150 पॉइंट नीचे जाने की संभावना है, यहाँ से अपसाइड की बात करें तो 610 पे बाजार खड़ा है, मैक्सिमम 620 ही जाएगा। तो वहाँ पे ना रिस्क रिवॉर्ड, वहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड वाली सिनेरियो समझ में आती है हमें कि चलिए हमने यहाँ बाई कर लिया, हमने यहाँ पे बाई कर लिया तो हमें मैक्सिमम 10 पॉइंट जब बाजार ऊपर जाएगा उस केस में क्या होगा, मैक्सिमम 10 पॉइंट बाजार को ऊपर जाते ही, कल वाली एग्जाम्पल के थ्रू देखिए क्या बात है, ये देखिए कल वाली एग्जाम्पल ही देख लीजिए आप, ठीक है। जैसे यहाँ पे जिन्होंने ईओएस पे बाई किया, कॉल बाई किया, उनको पता है कि अपसाइड 100 पॉइंट का है, डाउन साइड आपको दिख रहा है कि मैक्सिमम होके जाएगा तो ईओएस माइनस वन, खैर यहाँ पे माइनस वन की संभावनाएँ थी, बट मान लीजिए ईओएस माइनस वन पे बाजार खड़ा है, बाजार ईओएस माइनस वन रीच कर गया है, आपको दिख रहा है कि ऊपर 100 पॉइंट 150 पॉइंट जा सकता है, और ईओएस माइनस वन का वैल्यू आपने ड्रॉ किया 22,420, बाजार 22,430 पे आया है और तभी आपको ब्रेक ब्रेक डाउन दिखाना शुरू कर दिया कि ऑलरेडी आ गया ईओएस माइनस वन। तो क्या आप 10 पॉइंट के लिए उस ट्रेड को छोड़ना पसंद करेंगे जिसमें एक 100 पॉइंट का रैली आ सकता है?
उस केस में आप क्या करते हैं कि चलो कोई नहीं बाई कर लेते। बट अगर ऐसे कंडीशन में आप खड़े हैं जहाँ पे आपको दिख रहा है कि बाजार मिड वेज में है, या फिर यहाँ पे देखिए इस वाले कंडीशन में ट्रेड वैसे सी ओ ए वन पॉइंट जीरो के अगेंस्ट था, हमें करना भी नहीं था मे बी, तो उस केस में आप चुपचाप वेट करा करिए पूरे वैल्यू का। वैल्यू प्रोपोजिशन को हमेशा समझिए किस साइड पल्ला भारी है। अगर आप डेस्परेट है कि पुट लेना है, बाजार गिरने ही वाला है, तो पांच दस पॉइंट के लिए आप ट्रेड को एग्जीक्यूट होने से नहीं रोकेंगे, आप वहां पे एंटर कर जाएंगे। हाँ, भले वो दस पॉइंट ऊपर जाएगा तो आपको थोड़ा सा लॉस दिखेगा, कोई बात नहीं, क्योंकि डाउन साइड के प्रोबेबिलिटी ज्यादा है। चलिए, शेखर सुमन सर का ये अच्छा सवाल था, इसके थ्रू बहुत सारे लोगों का ये, ये वाला डाउट क्लियर हुआ होगा कि कब चेज करना है, कब रुकना है। वैसे तो रुकना एक अच्छी आदत है, है ना, आप रुक के चलिए, वेट करने का प्रयास करिए, बट चेज कभी-कभी करना पड़ता है, है ना, तो कब चेज करना है वो आप आज समझ गए। सर मेरी क्वेश्चन होगा तो कहाँ पे पूछना है? पार्थो जी यही पूछना है जहाँ पे आप लिखे हैं। आप लोग परमिशन लेने लगते हैं, पूछ लीजिए ना डायरेक्ट सवाल क्या है, क्या क्या डाउट्स है, डायरेक्ट पूछा करिए। Isn't SOC end because support is about to become WTT? Uh, the answer to is जब सपोर्ट WTT होगा तभी SOC end होगा। About to become में SOC end नहीं करेंगे। मतलब ये यहाँ पे दीप्ति जी का सवाल ये है कि चलिए सपोर्ट WTT होने ही वाला है, तो ऐसे केस में क्या, ऐसे केस में मान लेंगे कि स्टेट ऑफ कंफ्यूजन खत्म हो गया। देखिए अगर ये WTT हो जाएगा तब उस केस में क्या होगा पता है? उस केस में होगा कि रेजिस्टेंस में एसओसी तो है बट सपोर्ट साइड WTT होते ही बाइंग की अपॉर्चुनिटीज खत्म हो जाती है। क्यों? क्योंकि हम उस केस में बॉटम का वेट करेंगे। अब क्या है कि सपोर्ट साइड के साथ सपोर्ट साइड भी वीकनेस दिखाना शुरू किया है। एसओसी इफेक्टिवली हमें ट्रेड कब देता है? तभी ट्रेड देता है जब एक साइड स्टेट ऑफ कंफ्यूजन हो, दूसरा साइड स्ट्रांग हो, तब बनते हैं अच्छे वाले ट्रेड। बट जब दोनों साइड में कंफ्यूजन हो, उस केस में बाजार likely to be consolidated and sideways. अगर यहाँ पे ये डब्ल्यू टी टी यहाँ हो जाता है, अब देखिए, अब जेनरिक बातों को सोचिए कि 22,500 से 22,500 550 पे सपोर्ट ने अगर प्रेशर बना दिया, रेजिस्टेंस 22,600 से 550 पे प्रेशर बना रहा है, सब मिला जुला के एक साइडवेज बाजार हो जाएगा। इसमें रेजिस्टेंस साइड के एसओसी खत्म हुआ ये नहीं कहेंगे हम कि रेजिस्टेंस का एसओसी खत्म हुआ, इसमें हम ये कहेंगे कि रेजिस्टेंस में एसओसी है बट क्या सपोर्ट स्ट्रांग है? द आंसर इज कि अभी तो है बट आगे चल के अगर ये डब्ल्यूटीटी हो जाएगा तो हम कहेंगे नहीं स्ट्रांग नहीं है, तो उस केस में हम ट्रेड नहीं करेंगे, उस केस में बाजार साइडवेज रहेगा, ऐसी संभावनाएं बहुत ज्यादा होती है। दूसरी बात, मान लीजिए सपोर्ट यहाँ पे डब्ल्यूटीटी हो गया और 15-20 मिनट बाद फिर से स्ट्रांग हो गया, 10 मिनट बाद फिर से स्ट्रांग हो गया, तो क्या रेजिस्टेंस साइड के एसओसी कंटिन्यू चल रहा है मानेंगे? अवश्य मानेंगे। तो सपोर्ट साइड में ये डब्ल्यूटीटी या डब्ल्यूटीबी होने से रेजिस्टेंस साइड के एसओसी खत्म नहीं हो रहा है, बल्कि बाइंग की जो अपॉर्चुनिटीज थी उस पे, यू नो, उस पे एक हमारा कंफ्यूजन आ गया कि नहीं अब बाइंग नहीं करेंगे क्योंकि सपोर्ट स्ट्रांग नहीं दिख रहा है, ठीक है। और इसमें हमें ये समझ में आता है कि बाजार साइडवेज होने वाला है इस पर्टिकुलर कंडीशन में, और जैसे ही सपोर्ट फिर से स्ट्रांग होगा फिर से SOC will continue because resistance side strong नहीं हुआ है, उसमें अभी तक चीजें जारी हैं। आई थिंक ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज था समझना कि सपोर्ट पे चेंजेस की वजह से रेजिस्टेंस का एसओसी खत्म नहीं हो रहा है, रादर हमारे बाइंग अपॉर्चुनिटीज पे इम्पैक्ट आ रहा है, है ना। सचिन कुमार से लिख रहे हैं आज ट्रेड नहीं मिला, ट्रेंड नहीं मिला, ट्रेंड, अच्छा ट्रेंड नहीं मिला, ट्रेंड, ट्रेंड तो दिख रहा था लेकिन एकदम एसओसी की अगर बात करें तो एब्सोल्यूट बॉटम मिलता तो फिर मजेदार एक ट्रेंडिंग बाजार आपको वहाँ से देखने को मिल सकता था। सर आप मुझसे बात कर लीजिए ना, कभी भी बात नहीं हुआ जब से ज्वाइन किया हूँ, मुझे एक डाउट हमेशा रहता है। कुश कुशवाहा जी, डाउट जो है चैट में लिखिए, जरूर एड्रेस करेंगे। वन बाई वन चल रहे हैं, सारे क्वेश्चंस ले रहे हैं। अलका मैम, एसओसी के केस में आपको पता है कहाँ से बाइंग करना है, आप उस लेवल का वेट करिए, लेवल आएगा तो करेंगे, नहीं आएगा तो नहीं करेंगे। एक बात आपको ये भी समझना है कि स्टेट ऑफ कंफ्यूजन अक्सर आके मिड डे के बाद I know end of the day होता है, अक्सर यही होता है ना कि मान लीजिए दस बजे कंफ्यूजन शुरू हुआ तो एक बजे, डेढ़ बजे, है ना, दो बजे, कभी कभी सवा बारह, साढ़े बारह बजे भी, मतलब हाफ डे के बाद, तीन घंटे के बाद स्टेट ऑफ कंफ्यूजन अगर है तो ऑलमोस्ट डे एंड आते आते वो हमें दिखता है, तो इट्स ऑलरेडी टू लेट, है ना। अब इट्स ऑलरेडी टू लेट में क्या होता है कि बाजार उस वैल्यू पे जाके आपको ट्रेड अपॉर्चुनिटी दे या ना दे, इट डिपेंड कि बाजार कहाँ पे खड़ा है, है ना। तो अगर लेवल आएगा ट्रेड करेंगे, नहीं आ रहा है कोई बात नहीं। आज के केस में नहीं आया तो क्या कॉल यहीं से खरीद ले? द आंसर इज नो, नहीं खरीद सकते, बॉटम का वेट करना पड़ेगा तभी खरीद सकते हैं। ईओएस टू ईओआर लगा दिया, अब क्या होगा? राजीव रंजन सर, राजीव रंजन सर अब क्या होगा? बाजार क्लोज हो जाएगी आधे घंटे में, सब कुछ हो चुका है ऑलरेडी, है ना, सब कुछ हो गया है, कुछ बचा नहीं है। ईओएस भी लगा दिया है, ईओआर भी लगा दिया है, अभी मिड रेंज पे वही 575 के अराउंड बाजार खड़ा है, है ना, तो कुछ ज्यादा बचा नहीं है। अब बाजार में क्या होगा, बाजार खत्म हो जाएगी और कल की तैयारी होगी, आज का काम हो गया तमाम। ऐसे में मार्केट किस साइड क्लोज होगा? सचिन यादव जी पूछ रहे कि आज बाजार किस साइड क्लोज होगा। तो बाय द वे जो क्लोजिंग की थ्योरी है वो हम एक्सपायरी वाले दिन बात करते हैं। ऐसे में बाजार कहीं भी क्लोज हो सकता है। ऐसे नॉर्मल डे में एक्सपायरी वाले दिन, क्योंकि यू नो सारे पोजीशंस बुक हो रहे हैं, सारे लोग अपने पोजीशंस को एग्जिट कर रहे हैं, तो उस केस में हम कोशिश करते हैं ये समझने का। ऐसे नॉर्मल डे में नहीं। ये देखिए एक फॉल सा दिख रहा है, लास्ट लास्ट में प्रॉफिट बुकिंग आ रही है, ऑलरेडी दो पचपन हो चुका है। देखते हैं क्या होता है यहाँ से, देख रहे हैं, इसीलिए टू थर्टी के बाद बोला जाता है कि धैर्य बनाए रखिए, कुछ भी हो सकता है। और ये बाजार टॉप लगा के ऑलमोस्ट ई के बाद एक अच्छा वाला एक शार्प फॉल दे रहा है डाउन टाइम की तरफ। क्या इसको ट्रेड कर सकते हैं? द आंसर इज नो, नहीं कर सकते। ढाई बज गया, तीन बजने वाला है, कुछ नहीं कर सकते आप, है ना। चलिए ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन किसका है?
शेखर सुमन सर का वो क्वेश्चन आंसर हो चुका है ऑलरेडी, आपने काफी बार पूछा था। सर क्या एसओसी में तभी चले जब सेफ एंट्री देगा? अगर सेफ एंट्री नहीं दिया तो मान ले कि पूरा टॉप नहीं लाएगा। हाँ सिद्धू सर, एसओसी में सेफ, एसओसी में एंट्री पॉइंट एक ही होता है एक्चुअली। एसओसी में सेफ और रिस्की एंट्री नहीं होता, एसओसी में एक ही एंट्री पॉइंट होता है। कहाँ से? बाजार के एक्सट्रीम एंड से। अगर रेजिस्टेंस साइड में एसओसी है तो सपोर्ट साइड का extreme end extension of support है ना, तो वहीं से एंट्री होता है। तो यस, एसओसी के केस में जो एंट्री लेवल है हमें क्लियर है कि एक्सट्रीम एंड पे आके हम एंटर करेंगे और उस साइड जहाँ से एंटर कर रहे हैं उस साइड स्ट्रांग होना बेहद जरूरी है। दैट्स द ओनली टाइम। अगर आएगा तो ट्रेड करेंगे, नहीं आएगा तो उसको छोड़ देंगे, बीच में प्रयास नहीं करेंगे, ठीक है ना। Ronnie Roy ji, right now if you are looking into, you can certainly use the current version. ये जो मैं देखता रहता हूँ LIVE MARKET में, मैं ये वाला वर्जन हमेशा देखता रहता हूँ, मेरा फेवरेट है। मुझे पता है कि ये वर्जन बहुत ही अपडेटेड है, रिवर्सल वैल्यूज हमें बता रहा है, विच इज गुड। मैं इसको भी फॉलो करता हूँ, बट अक्सर मेरे स्क्रीन पे ही ओपन रहता है। I am use to of this version, जो हमारा ओल्ड वर्जन है। अब आपको कौन सा देखना है, आप कोई भी देख सकते हैं। आज के केस में क्या हुआ था पता है, जो नौ बीस, नौ, नौ पंद्रह, नौ बीस का आप डाउन टाइम बोल रहे हैं, सर्वर का माइग्रेशन का काम चल रहा था। वो LIVE MARKET में बताया गया था कि सर्वर में माइग्रेशन चल रहा है। उस दौरान आपने देखा होगा कि हाँ डिफरेंस आ गया होगा कि यहाँ पे डेटा अपडेट नहीं हो रहा है, अच्छा यहाँ पे हो रहा है, तो there is a difference. So ऐसा कुछ नहीं है। बेसिकली आपको क्या करना है, अगर कोई रियल टाइम अपडेट है, कोई माइग्रेशन चल रहा है, कुछ हो रहा है, या तो लाइव क्लास में तुरंत बताया जाता है या तो चैनल पे डाल दिया जाता है। तो अगर न्यू वर्जन पे कुछ काम चल रहा है तो आप ओल्ड वर्जन में आके ही देखा करिए और वैल्यू को ट्रस्ट करा करिए। कोई दिक्कत वाली बात नहीं कि बहुत बड़ा डिफरेंस है। वो डिफरेंस जो 915 920 का आप डिफरेंस बता रहे हैं, उस दौरान काम चल रहा था LTP Calculator पे, ठीक है ना। और आपका ये सवाल है कि सर आप 2024 देखते हो कि उसका पुराना वर्जन देखते हो, तो मैं पुराना वाला वर्जन मैक्सिमम टाइम लगाए रखता हूँ। मेरे बगल वाले टैब में 2024 वर्जन भी होता है, इसलिए होता है कि मैं यहाँ पे रिवर्सल्स को देख लूँ कि रियल टाइम रिवर्सल्स हमें क्लिक ना करना पड़े, तो हम रियल टाइम रिवर्सल्स को भी देखते रहते हैं। प्लस यहाँ पे कंपेयर वाला जो फीचर होता है, कंपेयर वाला जो चार्ट, वो लगा के मैं बैठा रहता हूँ। ये यहाँ पे ये कंपेयर वाला फीचर हमेशा इसमें ऑन रहता है और मैं ये वाला हमेशा स्क्रीन पे लगा के देखता रहता हूँ। बीच बीच में रिवर्सल्स जब देखना हो तो रिवर्सल्स के वैल्यूज क्या फ्लक्चुएट कर रहे हैं या स्टेबल है, वो हमें यहाँ से अपडेट मिल जाता है। So there is no huge difference. आज हुआ था 915 920 पे, क्योंकि 2024 वाले वर्जन में सर्वर माइग्रेशन के दौरान कुछ समय का डाउन टाइम था। डाउन टाइम में वो डेटा रियल टाइम नहीं दिख रहा था, जो कि ओल्ड वर्जन में क्लियर कट दिख रहा था।
सर स्क्रीन नहीं वॉच हो रहा है, स्क्रीन तो दिख रहा है, स्क्रीन ऑलरेडी शेयर्ड है। सर फ्यूचर में सेल करके ऑप्शंस को हेज कर सकते हैं क्या? फरनाज शेख सर बिल्कुल कर सकते हैं, हेज के लिए बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल रहते हैं। अब मान लीजिए किसी ने फ्यूचर सेल कर दिया, एक एग्जांपल दे रहे हैं, अभी बाजार कहाँ पे चल रहा है, twenty two thousand five hundred and fifty two पे, ठीक है। इसका फ्यूचर का प्राइस देख लेते हैं एक बार। फ्यूचर का प्राइस क्या चल रहा है, twenty two thousand six hundred and twenty two. अभी करंट मार्केट प्राइस से सत्तर पॉइंट ऊपर चल रहा है फ्यूचर का भाव। अब मान लीजिए आपको फ्यूचर सेल करना है, क्यों सेल कर रहे हैं आप? क्योंकि आप बाजार में बेरिश होंगे, आपको लग रहा है बाजार यहाँ से नीचे गिर जाएगा, आप इस लेवल पे सेल करना चाह रहे हैं, जब बाजार नीचे आएगा तो बाई कर लेंगे, जो बाइंग और सेलिंग प्राइस का डिफरेंस होगा वो आपका प्रॉफिट हो जाएगा। तो इस केस में आप क्या कर रहे हैं, बाजार में यहाँ सेल कर रहे हैं। अब यहाँ पे जब हम नेकेड सेल कर रहे हैं फ्यूचर, तो there are huge risk involve. अभी इलेक्शंस है, बहुत सारी चीजें चल रही है, you know, बहुत सारी जियो पॉलिटिकल चीजें भी है। अब मान लीजिए इस दौरान बाजार बम्पर गैप अप खुल गया और बुल रन रैली दे दिया, फिर आपने स्टे किया कि चलो इस पोजीशन को भी होल्ड करते हैं, नेक्स्ट दिन फिर से गैप अप खुल गया, फिर से बुलिश हो गया, है ना। तो उस केस में क्या होगा कि ये twenty two thousand six twenty seven से जो बाजार में आपने फ्यूचर को शॉर्ट किया है वो शॉर्ट उल्टा भी जा सकता है। यहाँ से बाजार मान लीजिए पाँच सौ हजार पॉइंट का रैली दे दिया तो आपका एक अच्छा खासा लॉस हो जाएगा, है ना। मान लीजिए यहाँ से बाजार आप फ्यूचर बाई करके छोड़ दिया, बाजार यहाँ से हजार पॉइंट दो हजार पॉइंट भी चला गया, है ना। तो क्या होगा, आपको एक लॉस हो जाएगा। लॉस कितना होगा, अनलिमिटेड लॉस की प्रोबेबिलिटी है, क्योंकि यहाँ पे कोई, कोई सेफ गार्ड नहीं है। इसी सेफ, इसी ऐसे ही नेकेड पोजीशंस को सेव करने के लिए इंडियन मार्केट में ऑप्शंस ट्रेडिंग, जो कि यूएस यूके में ऑलरेडी पहले से चलता था, इंडियन मार्केट में लेटर ऑन ये इंट्रोड्यूस किया गया। ये जो ऑप्शन नेकेड बाइंग हम करते हैं, कॉल या पुट बाई करते हैं, ये बेसिकली एक इंश्योरेंस होता है। एक इंश्योरेंस होता है जो कि अगर किसी भी परिस्थिति में बाजार हमारे विपरीत दिशा में बहुत ही तेजी से बढ़ता है तो हमारे लॉस को कवर करने के लिए ये काम आता है। तो अगर आप फ्यूचर को शॉर्ट किए हैं तो आपका बाजार में दृष्टिकोण क्या है, पॉइंट ऑफ व्यू क्या है कि बेयरिश होगा बाजार। अब अगर बुलिश हो गया उस केस में क्या करेंगे, तो ऐसे ही केस के लिए आदमी क्या करते हैं, पोजीशंस को हेज करते हैं। हेज किस टाइप का होता है कि हेज में आदमी जनरली एक कॉल ऑप्शन बाई करके छोड़ देते हैं। आपका पॉइंट ऑफ व्यू तो बेयरिश है इस बाजार में, लेकिन अगर बुलिश हुआ तो वो जो बेयरिश सिनेरियो की वजह से आपके लॉसेस होंगे, वो बुलिश अगर हो गया तो ये कॉल ऑप्शन के, कॉल ऑप्शन का जो प्रीमियम है उसमें जो इंक्रीमेंट होगा वो आपके लॉसेस को कम करेगा। अब ऐसे तो अभी कल का ही एक्सपायरी है, है ना, है तो कल का ही एक्सपायरी, बट आप इस करंट एक्सपायरी, मान लीजिए आपने एक फ्यूचर होल्ड किया है फॉर एग्जाम्पल, और आप उसको हेज करना चाह रहे हैं, फ्यूचर को शॉर्ट किया है आपने और हेज करना चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे, बेसिकली सात आठ दिन बाद, पाँच सात दिन बाद, जैसे भी आपका पॉइंट ऑफ व्यू होगा, मान लीजिए आप इसको इस मंथ के एंड तक होल्ड करना चाह रहे हैं, है ना, आपका टारगेट आप तीस मई तक ले रहे हैं, तो आप क्या करेंगे, उस पर्टिकुलर एक्सपायरी पे जाके एक कॉल ऑप्शन बाई कर लेंगे। अब कौन सा कॉल ऑप्शन बाई करेंगे, डीप इन द मनी ना, वहाँ पे डीप इन द मनी काम नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि डीप इन द मनी का प्रीमियम बहुत हाई होगा। उस केस में बाजार में क्या होगा कि अगर बाजार आपके तरफ भी चला गया, आपके डायरेक्शन में भी थोड़ा चला गया, ये डीप इन द मनी जो है उसमें क्या होगा, वो वो आउट ऑफ द मनी की तरफ बढ़ जाएगा और लॉसेस होने की संभावनाएँ ज्यादा है। इस केस में अपने पोजीशन को हेज करने के लिए बेसिकली आप एक simple out of the money का कॉल बाई करके छोड़ देंगे। आउट ऑफ द मनी का कॉल इस उम्मीद में आप बाई करके छोड़ रहे हैं कि आगे चल के इसको जीरो हो ही जाना है। मान लीजिए बाईस बाईस छह सौ पचास, बाईस सात सौ का कॉल आपने बाई कर लिया, आपको उम्मीद ये है कि बाजार बेरिश होगा, ये out of the money zero हो ही जाएगा। लेकिन अगर बाजार यहाँ से हजार पॉइंट ऊपर भाग गया तो हमारा जो नेकेड पोजीशन में भयंकर लॉस होगा, उस लॉस को ये कॉल ऑप्शन कवर कर सकता है, क्योंकि बाजार जब ऊपर के डायरेक्शन में जाएगा तो ये कॉल का प्रीमियम भी सिग्निफिकेंटली इंक्रीज होगा और जो हमारे शॉर्ट पोजीशन में लॉस होगा वो यहाँ पे कवर कर सकता है। तो डेफिनेटली फ्यूचर में अगर आप सेलिंग किए हैं और पोजीशन को हेज करना चाहते हैं तो उस केस में आप क्या करेंगे, आउट ऑफ द मनी का एक कॉल बाई कर लेंगे, ठीक है। और, और अगर ये जीरो हो भी जाता है, है ना, मतलब दोनों में से देखिए एक पोजीशन में आपको बेनिफिट होगा, एक ही पोजीशन आपका बेनिफिट में रहेगा, राइट। एक में आप शॉर्ट चल रहे हैं, एक में आप लॉन्ग चल रहे हैं, एक में आप बाजार को नीचे ले जाना चाह रहे हैं फ्यूचर शॉर्ट करके कि नीचे जाएगा, एक में आप कॉल खरीद के बाजार का ऊपर के रिस्क को मैनेज कर रहे हैं। तो दोनों में से कोई एक प्रॉफिटेबल होगा, या तो कॉल जीरो हो जाएगा नीचे चला जाएगा तो पुट में मतलब फ्यूचर में प्रॉफिट हो जाएगा, या तो फ्यूचर में माइनस होगा और बाजार शूट हो जाएगा तो कॉल में प्रॉफिट होगा। अब दोनों साइड क्यों हम दाव लगा रहे हैं कि एक साइड अगर बाजार वायलेंटली मूव करता है, बहुत तेजी से एक, किसी भी एक डायरेक्शन में बढ़ जाता है, तो हमारे क्या होंगे लॉसेस, मतलब हमारे विपरीत दिशा में अगर गया तो हमारे लॉसेस को हम कवर अप कर सकते हैं। बाय द वे अगर बाजार हमारे ही डायरेक्शन में बहुत तेजी से हजार पॉइंट का गिरावट दे देता है तो ये जो ट्वेंटी सेवन रुपीज है ये जीरो होने का हमें कोई मलाल नहीं होगा, है ना, क्योंकि हमारे डायरेक्शन में हजार पॉइंट बाजार गिर गया, पचास क्वांटिटी है, पचास हजार का प्रॉफिट हुआ, तो ये ट्वेंटी सेवन जीरो हो जाएगा, उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। This is just like having a car insurance, you know, कि हम एक दस पंद्रह हजार प्रीमियम देके एक कार का इंश्योरेंस करा लिए कि साल भर के अंदर अगर गाड़ी में कोई भी दिक्कत होगा तो इंश्योरेंस कंपनी टेक केयर करेगा। अब मान लीजिए गाड़ी में कोई दिक्कत नहीं हुआ, साल भर सब कुछ परफेक्ट रहा, कोई कोई एक्सीडेंट नहीं हुआ है, तो आपका क्या होगा, वो पंद्रह हजार एक्चुअली देखे तो आप बोलेंगे पानी में चला गया, कुछ बेनिफिट उठा नहीं पाया उसका, है ना, बट उसका कोई मलाल नहीं है कि चलो एक्सीडेंट भी नहीं हुआ, कोई नुकसान भी नहीं हुआ हमें, है ना। तो ये बेसिकली कॉल एंड पुट जो बाइंग आई है, ऑप्शन बाइंग, ये बेसिकली इसी रिस्क को मैनेज करने के लिए बनाया गया था। लेटर ऑन एक नेकेड बाई का प्रचलन चल गया, एक दौर आ गया कि लोग बोले कि चलो कम पैसे लगा के ज्यादा पैसे बनाना है तो चलो ऑप्शन नेकेड बाइंग करते हैं, सिंपल कॉल या पुट खरीदते हैं। हेज तो हेज मतलब is a different strategy all together, वहाँ पे अपने रिस्क को हम कम करने के लिए हेज करते हैं, लेकिन यहाँ नेकेड बाइंग आदमी शुरू कर दिए कि चलो कम पैसे लगा के ज्यादा पैसे बनाने का एक तरकीब आया है मार्केट में, buying call and put and let's do it. क्या ये बात आपको समझ आया है? क्या ये हेज करने की बात आपको समझ में आया कि कैसे करते हैं, किस कंडीशन में करते हैं, है ना? नीरज सर बोले क्या यहाँ से कॉल बाई कर सकते हैं? अरे भैया क्यों कॉल बाई करना है, कुछ नहीं करना है। कहाँ से कॉल बाइंग बोल रहे हैं? तीन बजे पांच मिनट हो गए, कुछ नहीं कर सकते हैं, छोड़ दीजिए, बाजार भूल जाइए ये। चलिए बाकी सबको समझ में आया। अब वैसे ही वैसे ही हम डिफरेंट डायरेक्शन में, मान लीजिए हमने फ्यूचर बाई किया हुआ है और हमें लग रहा है कि बाजार में नेगेटिव न्यूज चल रहा है और बाजार में लेट्स से कि फॉल आ जाएगा या कुछ हो जाएगा, तो उस पोजीशन में लॉस हो। जैसे मान लीजिए कोई फ्यूचर बाई करके रखा है और अचानक से रशिया यूक्रेन वॉर जैसा कोई बहुत बड़ा न्यूज आ गया और बाजार में हजार डेढ़ हजार पॉइंट का गिरावट हो गया, तो उसका जो नेकेड बाइंग पोजीशन है फ्यूचर का वो भयंकर लॉस में जा सकता है ना। वही सिस्टमेटिक लॉस है, वो आपके हाथ में नहीं है, न्यूज आ गया बाजार गिर गया। तो उस पोजीशन को, फ्यूचर बाइंग पोजीशन को हेज करने के लिए इस केस में क्या करेंगे, कॉल बाई करेंगे या पुट बाई करेंगे? इस केस में हम क्या करेंगे, हम ऑलरेडी फ्यूचर बाई किए हैं, मतलब हम बाजार में बुलिश हैं, बाजार में बुलिश होगा तो हम ऑब्वियसली बात है प्रॉफिट करेंगे। बट अगर बाजार पलट गया, अगर बाजार बेरिश हो गया, गलत कोई न्यूज आ गया या कोई भी कारण से बाजार में गिरावट आ गया, तो हम क्या करेंगे, हम पुट लेके चलेंगे। कौन सा पुट लेंगे, स्लाइड सा ओटीएम वाला ले सकते हैं, या ना पहला दूसरा ओटीएम ले लिए, है ना। या देखिए एक बात समझिएगा, आप जितना अंदर वाला पुट लेंगे उतना ही आप अपने प्रॉफिट्स को कम कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि ज्यादा प्रीमियम पे कर रहे हैं, वो आपके प्रॉफिट से, अगर मान लीजिए बाजार गिर गया वो आपके प्रॉफिट से ही डिक्रीज होगा। तो इसीलिए वहां पे हम you know at the money से शुरू करके आउट ऑफ द मनी की तरफ जाते हैं, इन द मनी तो बिल्कुल नहीं जाते हैं ना। और out of the money second third थोड़ा ठीक ठाक प्रीमियम दिखता हुआ हमें एक मिल जाएगा, वो हम बाई कर लेंगे, ठीक है। तो जस्ट अपोजिट हो गया कि अगर हम बाई करके चल रहे हैं तो पुट ले लेंगे हेज करने के लिए, और हम सेल करके चल रहे हैं तो कॉल बाई कर लेंगे हेज के लिए। हाँ बिल्कुल विशाल सर, सेल और ये, हाँ बिल्कुल, ये किसी का क्वेश्चन था एक्चुअली, ये जो मैंने बताया ना, किसी ने क्वेश्चन पूछा था कि सर आ, मैं फ्यूचर शॉर्ट कर रहा हूँ तो हेज करने के लिए क्या पुट बाई कर सकता हूँ, तो उसी का आंसर था ये। उन्होंने फ्यूचर में किया तो हेज कर रहे हैं ऑप्शन के थ्रू। बिल्कुल, अगर आप, आप अगर आप फ्यूचर से ही हेज करेंगे तो बचेगा क्या, कुछ नहीं बचा ना, फिर तो आप लॉस में रहेंगे। हेज तो आप ऑप्शन से ही करेंगे ना, फ्यूचर बाई सेल दोनों कर दिए तो क्या होगा, आगे चल के फ्यूचर का प्राइस स्पॉट के प्राइस के बराबर हो जाएगा एक्सपायरी पे, बाई में भी लॉस सेल में भी लॉस, है ना। तो फ्यूचर का फ्यूचर से हेज नहीं कर सकते हैं, फ्यूचर को हेज करने के लिए हमें ऑप्शन का सहारा लेना होगा, और ऑप्शन इसीलिए बना है एक्चुअली।
ठीक है? तो डेली इंट्राडे के लिए हेजिंग सिखाइए। भैया नेकेड बाइंग में अच्छा पैसा बन रहा है, ठीक ठाक कर रहे हैं आप, तो हेज क्यों करना है? हेजिंग पता है इंट्राडे में हेज की उतनी आवश्यकता नहीं होती है, ओवरनाइट में हेज की आवश्यकता होती है। क्यों समझिएगा, इंट्राडे में आप कंट्रोल में है, मतलब आपने कॉल लिया या पुट लिया, आप सामने बैठे हैं, आप देख रहे हैं कि बाजार में क्या मोमेंटम हो रहा है, जब भी आपके अपोजिट दिशा में जा रहा है या लॉस दिखना शुरू हो गया, आपको डर लग रहा है, आप निकल जाएँगे। ओवरनाइट में क्या होता है कि आपके कंट्रोल में बहुत सारी चीजें नहीं होती हैं, जैसे कि कल बाजार कहाँ खुलेगा ये आपके कंट्रोल में है क्या? आज तो आपने 610 का लेवल देख के यहाँ पे you know future buy sell कुछ करके चले गए हैं, कल ये 610 की जगह 810 खुलेगा या 400 पे या 300 पे खुलेगा, हु नोज, नहीं पता है। तो ओवरनाइट की चीजों में आपके पास कंट्रोल नहीं होता है because due to the nature of gap up and gap down opening, जो कि करेंसीज वगैरह ये क्रिप्टो वगैरह में नहीं होता है gap up gap down. Crypto में क्या होता है, क्रिप्टो हमेशा खुला है 24 घंटा सातों दिन, उसमें बाजार एक ही चाल से चलती रहती है। बट जब स्टॉक मार्केट की बात करें उसमें क्या होता है कि रोज बाजार क्लोज होता है एंड नेक्स्ट दिन ओपन होता है। जब ओपन होता है तो गैप अप हो सकता है, गैप डाउन हो सकता है, फ्लैट हो सकता है। वो वाला चीज हमारे कंट्रोल में नहीं है और वो थोड़ा सा अनप्रेडिक्टेबल हो जाता है, specially in case of global cues, जब सारे ग्लोबल मार्केट के सेंटिमेंट एक तरफ होते हैं, मतलब सारा ग्लोबल मार्केट रेड दिख रहा है तो समझ के चलिए आप भी रेड में ही खुलने ही वाले हो, है ना, मैक्सिमम टाइम। अगर पूरा ग्लोबल मार्केट ग्रीन दिख रहा है तो हम भी ग्रीन में खुलने वाले हो मैक्सिमम टाइम। अगर ग्लोबल मार्केट का क्यूज, मिक्स क्यूज है, मतलब कहीं कहीं एशियन मार्केट अप है, है ना, यूएस मार्केट स्लाइड से डाउन है, यूके मार्केट साइडवेज, अगर मिक्स सेंटिमेंट है तो वहाँ पे क्या होता है कि बाजार अपने मतलब इंडियन, इंडियन मार्केट के हिसाब से जो गिफ्ट निफ्टी हमारा चलता रहता है उसके गैप अप या गैप डाउन के हिसाब से बाजार चलता रहता है। तो ये सारी चीजें ओवरनाइट की चीजों में आपको करना पड़ेगा हेजिंग। इंट्राडे में हेजिंग की उतनी आवश्यकता नहीं है until and unless you are option seller. Option seller होंगे तो आप कॉल पुट दोनों सेल करके चलेंगे, वो एक काइंड ऑफ हेज हो चुका है, है ना। सर एसओसी में 230 के बाद वैल्यू आएगी तो क्या ट्रेड करना सेफ है? बिल्कुल नहीं अतुल सर, 230 के बाद कुछ नहीं है बाजार में, खत्म, टाटा बाय बाय। कोई भी कंडीशन आ जाए, कुछ भी आ जाए, 230 के बाद ट्रेड मत करा करिए, है ना। चाहे एसओसी का कंडीशन आए, चाहे एक्सटेंशन आए, चाहे कुछ भी आए, 230 के बाद दैट्स इट। हमारा मार्केट का टाइम ही एक्चुअली वही सवा नौ से लेकर के 230 है। 230 के बाद 1 आवर को आप कंसीडर ही मत करा करिए, ठीक है। ऑलराइट, आशा करते हैं बहुत सारी बातें की आज हमने और ये सारी बातें आपको समझ आई होगी, आपको पता चला होगा कैसे अपने पोजीशंस को हम सेफ गार्ड करते हुए भी चलते हैं।
On the top of that हमने बात किया कि आज के बाजार में क्या क्या अपॉर्चुनिटीज थी। अब शाम में करेंगे हम पोस्ट मार्केट एनालिसिस, और उस एनालिसिस में हम निफ्टी पहले टिक से लेकर के थ्री, थ्री, थ्री ओ क्लॉक तक या थ्री थर्टी तक क्या हुआ वो सारी बातें जरूर करेंगे, ठीक है। संतोष कुमार सर बोल रहे कि एक्सप्लेन मार्केट क्यों ऊपर गया है, तो भैया ये Option chain को देख के आप ही हमें बता दो कि ये बाजार का रेंज क्या है, आप ही बताओ संतोष सर। इस बाजार को देख के आप बताओ कि बाजार का रेंज क्या है। ईओएस टू ईओआर रेंज है, सिंपल रखें। अभी क्या वैल्यू है, 22,470 से लेके 22,621। और बाजार कहाँ का हाई लगा है, बाजार वही सिक्स, सिक्स हंड्रेड एंड सिक्सटीन का ही हाई लगा, सिक्स ट्वेंटी वन हाई भी नहीं लगा। हमारा बाजार का रेंज ही ईओएस टू ईओआर है, ये बॉटम लाइन है, ये टॉप लाइन है, उसी में तो चल रहा है। अब ये ऊपर क्यों गया, इसका क्या ही लॉजिक देंगे। दूसरी बार ढाई बज गया, कहीं भी जाए, यहाँ से गिर के धरातल में आ जाए, यहाँ से उड़ जाए 400 पॉइंट, उस Thursday एक्सपायरी की तरह याद करिएगा, Thursday एक्सपायरी, तो यहाँ से 400 पॉइंट ऊपर भाग जाए, 400 पॉइंट गिर जाए, डजंट रियली मैटर, ढाई बज गया। बाय द वे आपने बोला कि क्यों ऊपर गया, तो आपको रेंज पता है, इसी रेंज में चलना है, उसी रेंज में चल रहा है, है ना। विशाल सर बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं। नहीं, आप, आप हमेशा फ्यूचर में ट्रेड करिए या ऑप्शन में ट्रेड करिए या कहीं भी ट्रेड करिए, आपको हमेशा स्पॉट मार्केट प्राइस देख के ही करना है। फ्यूचर का, फ्यूचर का चार्ट Option chain नहीं देखना है, नहीं फ्यूचर का चार्ट देखना है, आपको हमेशा स्पॉट देख के काम करना है। भले आप बाई फ्यूचर में कर रहे हो, स्पॉट में अगर आपका लेवल आ गया कि हाँ ये बॉटम है यहाँ से करना है, तो आप तुरंत फ्यूचर में एग्जीक्यूट कर देंगे, करंट मार्केट प्राइस के हिसाब से लिमिट ऑर्डर लगा के एग्जीक्यूट कर देंगे, है ना। बट हमेशा आपको देखना है स्पॉट का ही चार्ट, स्पॉट का ही Option chain, सारा चीज स्पॉट में आपको दिखेगा, स्पॉट के Option chain में और करंट एक्सपायरी के Option chain में। कभी भी ये दिमाग नहीं लगाना है कि आ, मैंने यहाँ पे कॉल या पुट लेना है तो मैं अगले एक्सपायरी का लूँगा तो अगले एक्सपायरी का Option chain देख लेते हैं, नहीं, Option chain देखेंगे इसी एक्सपायरी का, वैल्यू स्पॉट में वेट करेंगे इसी एक्सपायरी का। भले हम नेक्स्ट एक्सपायरी का कॉन्टैक्ट बाई, कॉन्ट्रैक्ट बाई कर ले, क्योंकि हम चाहते हैं कि टाइम डिके जल्दी ना हो, है ना, तो वो अलग बात है। बट हर काम हम स्पॉट मार्केट को देख के करेंगे। रीजन उसका सिंपल ये है, सिंपल रीजन है कि जो आपको वॉल्यूम, ओ आई, ये सारी चीजें दिख रही हैं, गतिविधियाँ, ये करंट मार्केट में अभी स्पॉट में क्या चल रहा है वो आपको ज्यादा बेहतर बता पाएगा रादर कि अगले एक्सपायरी में लोगों का क्या सोच है। तो करंट मार्केट डेटा आपको ज्यादा क्लैरिटी देगा, करंट मार्केट में आपको ज्यादा वॉल्यूम भी दिखेगा, है ना, ज्यादा पार्टिसिपेंट्स भी दिखेंगे, तो इसीलिए सब कुछ करंट मार्केट के हिसाब से हम करते हैं। All right, that's it from my side today. I'll see you in the evening with post-market analysis. Meanwhile, this video will get uploaded on our channel.
चैनल का लिंक अगेन फिर से शेयर कर दे रहा हूँ, है ना? और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। मिलेंगे शाम में, शाम को करेंगे ढेर सारी बातें। हमारे Investing Daddy जो चैनल है उसको भी आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। Investing Daddy में नए सीरीज आने वाले हैं, जो मेन चैनल है उसको भी सब्सक्राइब करिए। साथ ही साथ ये नया चैनल जहाँ पे पोस्ट मार्केट एनालिसिस के videos जा रहे हैं वो भी आप, हाँ ये कल वाला भी अच्छा नहीं, ये पहले का है, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अप्रैल का, ठीक है, वो भी आप देखते रहिए। That's it, everybody. I'll see you in the evening with post-market analysis. That's all. Take care. Bye-bye.